तो मावूल है, क्या वो सोचता है, क्या हमारे नेता सोचते भी भी राजियों के अंदर, और क्या हम लोग सोचते हैं, तो खुल के बाचीद उन्जे हमने करी है, और हमने यह भी कहा है कि जो वर्तमान प्रश्टि तर्फीन देश की बनी है, चुनाव में हारजीत होती रहती है, पहले भी हुई है, उन्होंने हमारी बात को बहुत ज्याने सुना है, ज्याने सुना है, और हमने अपनी बात दिल से कहिए, सब ने मिल करके, हम उमीद करते हैं कि वो हमारी बातों को गवर करेंगे, और समय आने पर इस सही सैंसला करेंगे हमने अपनी भावना बता दी उनको सबने मिलकर के और खुलके बाचित हुई है लंबी बाचित हुई है दिल से बाचित हुई है और हम चाहते हैं कि आज की परस्तिती में राउल गांदी जी की जो उनका संदेश देश को जिनों इस बेश राजनिती करी चुनाव के अंदर भी चुनाव में इस बेश राजनिती करना केंपेंड करना प्रिंशिपल पॉलिशी प्रोग्राम पर वह उन्होंने एड़प किया था किसे चुनाव के अंदर दूसरे पर देश भक्ष ने देश ब्..?दी गुम्रा किया देश को दूसरे पक्षण मोधी जी ने जिस प्रकार से क्यश्टी स्यर्म के पिछे चिजिङ करी हिसे दो लोगों को जरम पके नंपर गुम्रा किया अ रह canyon माहोल बना दिया कि जो इस चुनाओ जीतने के लिए वो जाती या धरम के नाम पर शेना के पर शिपके राजदीदी करना अलग बात है इस पकड़ के राजदीती हुई राहूल गांदी ने राहूल गांदी जम करके केम्पेंड किया और पूरा देशी बात का लोग मानता है तो आज कि चुनाओ की पढ़ना है थे उस दिन से इस पर पेसकर होती है मुख्य मंतियों के लिए चुनेवी स्रकार होती है उनको तो इस पर लखना ही पड़ता है वो चुनाओ के अंदर हमेशा हाई कमार्ट फैसला करता है कि आगे हमें क्या फैसले करने हैं पूरी वरकिंग कमेड़ी ने राउल गांदी जी को अधिकत कर दिया है वो जो चाहें वो फैसला करें उनकरें रिप्लेस्मेंट करें कुछ भी करें यह फैसला 25 अगत को शुका है उसके कोई चादक विसे नहीं है पसी जून को शुका है इंपोर्टन सवाल यह है कि राउल गांदी जी ने हमारी बातों गोड़ से सुना है चुना है गोड़ से सुना है हम उमीद करते हैं कि वो पोईट्व फैटला करेंगी